फ़र्ज़ करिए आप कोई प्रॉपर्टी खरीदना चाहते हैं। आप प्रॉपर्टी कैसे खरीदेंगे, उससे रिलेटेड क्या लीगल वैलिडिटी होगी, क्या आपको लीगल परफॉर्मेंस करनी होगी, इसके लिए आपको stamp paper की ज़रूरत पड़ेगी। आज हम लोग बात करेंगे stamp paper के बारे में। तो stamp paper क्या है? stamp paper राजस्व विभाग द्वारा जारी किया गया एक ए फोर साइज़ का पेपर होता है, जो कि इसमें एक स्पेशल प्रिंटिंग होती है जो अथॉराइज्ड वेंडर के पास हमें प्राप्त होता है, जिससे हम प्राप्त करते हैं और उसका रेवेन्यू सीधे गवर्नमेंट के पास जाता है। अब हम बात करते हैं तो ये कितने प्रकार का होता है। ये दो प्रकार का होता है। एक तो होता है judicial, दूसरा होता है Non Judicial. जो judicial होता है वो हम कोर्ट में प्रोसीडिंग्स के दौरान या court fees के थ्रू हम जो पे करते हैं उनको, उनका इस्तेमाल judicial stamp paper में होता है। और जिनमें जैसे कि हम कभी मकान खरीदते हैं, दुकान खरीदते हैं, किसी तरह का कोई भी रेंट एग्रीमेंट करते हैं, किसी तरह की कोई डीड करते हैं, तो फिर उसमें हम non judicial agreement non judicial stamp paper का इस्तेमाल करते हैं। और अब हम एक बात और करेंगे कि इसमें हम 10, 20, 50, 100, 500, 5000, 10,000, 25,000 जैसी भी जिस हिसाब से हमको ख़रीदना हो, जिस हिसाब से हमारी प्रॉपर्टी की वैल्यू हो, उस हिसाब से हम stamp paper का प्रयोग कर सकते हैं। जैसा कि मैंने पहले बताया कि इसका रेवेन्यू सीधे गवर्नमेंट के पास जाता है। अब ये मैं इसमें दो बातें और करना चाहूँगा कि ये कितने, किस तरह से आप प्राप्त कर सकते हैं। इनके भी दो माध्यम हैं। आप एक तो ऑफलाइन तरीके से प्राप्त कर सकते हैं, एक ऑनलाइन तरीके से प्राप्त कर सकते हैं। एक ऑनलाइन जो तरीका है वो आपको ई स्टैम्प, जिसको ई स्टैम्प के नाम से जानते हैं। और एक इंपॉर्टेंट बात इसमें ये एक और है कि सौ रुपये के ऊपर जितने भी स्टैम्प होंगे वो सिर्फ अब ई स्टैम्प ही आपको मिलेंगे। दूसरे जो आप ऑफलाइन, जिनको कि आप तहसील या कचहरी में, judicial है तो कचहरी में है, Non Judicial है तो आप तहसील में प्राप्त कर सकते हैं। अब हम बात करेंगे कि इनकी वैल्यू क्या होती है, इनको, इनकी वैल्यू है क्या। इनकी वैल्यू ये है आप फ़र्ज़ करिए कि आप एक कोरे कागज़ पर कुछ लिखते हैं और आप एक जगह एक stamp paper पर कुछ लिखते हैं, तो आपकी जो वैल्यू होगी आपकी बात की, आपके एग्रीमेंट की, आपके रेंट एग्रीमेंट या जो भी आप डीड करते हैं, तो उस stamp paper पे, उस stamp paper की जो विधिक जो बाध्यता होगी उसकी ज़्यादा होगी, क्योंकि उस पर आपने सरकार को रेवेन्यू दिया है। वो कहीं ना कहीं एक सरकारी रिकॉर्ड के तौर पर रिकॉर्ड है। अब हम बात करते हैं कि इसकी वैलिडिटी कितने दिन तक रहेगी। इस पर मैं एक बात कहना चाहूँगा कि हम सामान्यतः हमारे समाज में एक भ्रांति फैली हुई है, जिसमें कि ये कहा गया है कि छः महीने के बाद stamp paper ख़राब हो जाता है, उसको छः महीने तक ही वापस कर देना चाहिए। लेकिन ऐसा नहीं है। मैं इस पर बिल्कुल साफ बात कहना चाहूँगा एक कि stamp paper सिर्फ छः महीने तक ही नहीं, stamp paper का जीवन आजीवन होता है, वो कभी भी ख़राब नहीं होता है। हाँ, यहाँ पर जो सेक्स हमारा जो इंडियन स्टैम्प एक्ट है, सेक्शन 54 उसका ये बताता है कि सिर्फ आप छः महीने तक उसको कलेक्टर के पास वापस करने या उसको वापस करके रिफंड आपको प्राप्त होगा। मतलब आप जब उसको वापस करेंगे, उसको आपने यूज़ नहीं किया है, फ़र्ज़ करिए कि आपने उसको यूज़ नहीं किया है, उसको ख़रीदा और छः महीने के अंदर आपने उसको बिना यूज़ किए हुए आप उसको वापस करना चाहते हैं और उसके एवज़ में आप अपना दिया हुआ पैसा मूल्य वापस पाना चाहते हैं, तो उसको आप वहाँ पर दे करके उसकी जो नॉर्मल दस परसेंट का जो चार्ज है वो काट करके कलेक्टर आपको वापस कर देगा। इस तरह से यहाँ पर हम वैलिडिटी उसकी आजीवन रहेगी, ना कि छः महीने तक रहेगी। तो मैं आशा करता हूँ कि आप लोग आज stamp paper से रिलेटेड जो जनरल जानकारियाँ हैं, जो समान नाम भ्रांतियाँ फैली हुई हैं, तो आज आप लोगों का थोड़ा सा दिमाग थोड़ा सा क्लियर हुआ होगा उस रिगार्डिंग जो काफ़ी भ्रांतियाँ फैली हुई हैं। मैं मोहित मौर्य हूँ, ये टिप्पा है। नमस्कार।